जामुल थाना क्षेत्र अंतर्गत खेदामारा के पास हुए हादसे में दो महिला और एक पुरुष की मौत हो गई। अनियंत्रित और तेज गति से आ रही हाईवा चालक ने कार को सामने से ठोक दिया। पुलिस ने हाईवा चालक को गिरफ्तार कर लिया है।
जामुल से अहिवारा पहुंच मार्ग में सड़क दुर्घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं। बीती रात हुई सड़क हादसे में तेज और अनियंत्रित रफ्तार से आ रहे हाईवा के चालक ने सामने से आ रही स्विफ्ट कार को ठोक दिया। इस दुर्घटना में कार में बैठे तीन लोगों की मौत हो गई, जिनमें दो महिला और एक पुरुष बताए गए हैं। मृतकों में आईपीएस अफसर के माता पिता और नानी भी शामिल है। दुर्घटना के बाद हाईवे चालक मौके से फरार हो गया, जिसे जामुल थाना पुलिस द्वारा खोजबीन कर गिरफ्तार कर लिया गया है। कार में सवार लोग बेरला से bhilai की ओर आ रहे थे। इस दौरान खेदामारा चौक के पास लापरवाह हाईवा चालक ने कार को अपनी चपेट में ले लिया। दुर्घटना के बाद बुरी तरह से कार क्षतिग्रस्त हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही जामुल थाना पुलिस मौके पर पहुंची और सभी शवों को लाल बहादुर शास्त्री चिकित्सालय सुपेला पहुंचाया। इस दौरान यहां सड़क जाम की स्थिति भी निर्मित हो गई थी। गौरतलब है कि जामुल अहिवारा मार्ग में पूर्व में भी अनेकों सड़क दुर्घटनाएं हो चुकी हैं, जिनमें लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। जामुल से अहिवारा मार्ग पूरी तरह से अंधकार में डूबा रहता है। भारी वाहन चालक शाम होते ही तेज रफ्तार से यहां से वाहनों की आवाजाही करते हैं। सड़क में प्रकाश व्यवस्था की मांग स्थानीय लोगों द्वारा पूर्व में भी की गई थी, जिसे जिम्मेदार विभाग द्वारा नजरअंदाज कर दिया गया। शाम होते ही यह क्षेत्र पूरी तरह से अंधकार में डूबे रहता है, जिसकी वजह से यहां आवाजाही करना वाहन चालकों के लिए बेहद असुरक्षित साबित होता है। जामुल अहिवारा मार्ग में लगातार दुर्घटनाएं होने के बावजूद पीडब्ल्यूडी विभाग ने इसे गंभीरता से नहीं लिया है। यही वजह है कि इस मार्ग में हादसों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ग्रैंड ACN news के लिए संतोष शर्मा के साथ संजय दुबे।